आज मैं रतलाम जिले में बारती जंता पार्टी के संगठन के पर्व जो सदस्यता का अभियान देश के अंदर अभी तेज गती के साथ चल रहा है उसी के नमित आज मैं रतलाम जिले में और बिसेश तोर पर मैं सेलाना विधानसबा के बूत के कार्करताओं के साथ कि सेलाना विधानसबा हम इस वार हा रहे हैं इसलिए उन विधानसबाओं को या उन चितनों को हमने ज़्यादा फोकस किया है कि वहाँ जादा से जादा सदस्ता हो और भारती जनता पार्टी को नए अवसर मिलें तो उन विदान समाओं में पंद्रहजार के करीब हम जो बूत भारे हैं लगातार उन बूतों पर भी हमने फोकुश किया है तो इसलिए एक नया अवशर भारती जनता पार्टी के कारकरताओं को अपने संगठन के तंत्र को मजबूत करने का इस संगठन के पर में सदस्ता के अभियान में मिला है मैं भी उसने में ताज भूत के कारकरताओं से सक्ती के इंद्र के कारकरताओं से सेलाना विदान सभा में बात करूँगा बाद मैं फिर हमारे समाज के अन्यन बर्ग के जो लोग हैं जो सर्व ब्यापी और सर्व इस पर सी सदसिता बनाने के लिए हम प्रतिवद्दित हैं कि हर बर्ग में भारती जन्ता पार्टी की पहुँच हो तो आज मैं रतलाम में जब लोटने के बाद समाज के विभिन बर्गों की मेंबर्शिप भी आज यहां पर होगी देखे इस प्रकार के जो लोग है जो मध्यप्रदेश के अंदर या देश के अंदर ऐसे तथा कथित कुछसित प्रयास जो लोग करने वाले हैं कि समाज का बातावरण कैसे बेगाड़ा जाए इसमें योजनाबद्ध तरीके से कुछ लोग, कुछ राजनितिक दल के लोग भी इन घटनाओं में इनके पीछे इन्वाल्व रहते हैं उने लगता है कि मद्ध्रदेश तो बड़ा अच्छा है बड़ा सांती से चल रहा है भारती जन्तापार्टी की सरकार है फूट कवर्नेंस के साथ काम कर रही है तो कैसे बातवन को बेगाड़ा जाए लेकिन ऐसे लोगों पर कड़ी से कड़ी कारवाई हमारी सरकार ने और हमारे संबेदंसील मुक्षमंत्री डाक्टर महौन यादव लगातार ऐसे लोगों को एक छण भी नहीं छोड़ते तो चाए वो बिधर्मी होंगे चाए इस परकार की घटनाय दुरगटनाय करने वारे लोग होंगे उनका इस्थान समाज में नहीं उनका इस्थान जेल केंदरी होगा और ऐसे लोगों पर कड़ी से कड़ी कारवाई होगा तो क्या दिगवजय सिंग रतलाम की उस घटना पर जो अभी आप सभी पत्रकार में तर जिस वात को कह रहे हैं कि गड़े सुथ सब में तथा कथित कुछ लोगों ने बिधर्मियों ने पत्राव किया तो दिगवजय सिंग उसे पत्राव को अच्छा मानते हैं या उन लोगों का जिन्होंने पत्राव किया दिगवजय सिंग जी आप समरसन करते हैं और दिगवजय सिंग जी की आदक कारण क्या है दिखिए अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो आज आप कुश्चन क्यों करते मुझसे क्योंकि उन्हें कामी यही बचा है कि हमारे पास कोई मुद्दे नहीं है कुछ बचा नहीं है तो तुस्ति करणगी राजनीती में बिधर्मियों के साथ खड़े हो जा बिधर्मियों के साथ खड़े होंगे तो हम चर्चा में आएंगे तो ऐसे लोगों को दिखवजे सिंग आज से नहीं अरे कहीं की मजजिद और कहीं मद्ध्र प्रदेश में बता करके भगवा दोज लगा करके दिखवजे सिंग ने ट्विट किया था आपको ज्यान में होगा इतना जूट बोलने वाला नेता इतना जूट परोस करके समाज का बातरण बेगाड़ने वाला नेता दिखवजे सिंग आज वो उन्चे और क्या पेच्छा की जा सकती है लेकिन समाज तत्पर है, प्रशासन तत्पर है, ऐसे लोगों को बात अबरन बिगाडने की ननुमती है और मुझे तो लगता है कि हमारी सरकार महंजी के नेतरत में गंबीरता, संबेदन सीलता और तत्परता के साथ काम कर रही है ऐसे तत्तों के खिलाब चाब देवुजा सिंग जी हो, क्या कोई और हो?